दोस्तों, आप लोगों में से ऐसे बहुत से लोग हैं जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं इक्विटी में, लेकिन कंफ्यूज हैं कि एक्टिव इन्वेस्टमेंट सही होगा या फिर पैसिव इन्वेस्टमेंट सही होगा। बहुत से लोगों के लिए एक्टिव और पैसिव एक नया वर्ड हो सकता है। मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के थ्रू भी बताऊंगा कि Active Investing क्या होती है, Passive Investing क्या होती है, इनकी प्रो एंड कॉन्स क्या होते हैं, यानी कि अगर आप इनमें इन्वेस्ट करते हो तो आपके लिए लाभ और आपके लिए नुकसान क्या हो सकते हैं। साथ ही मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक्टिव और Passive Investing करते समय कौन सा बेहतर रिटर्न जनरेट करता है। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और आप लोगों को समझ में आएगा कि आप लोगों को क्या करना उचित होगा 2022 में या फिर आने वाले समय लॉन्ग टर्म फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं, रिटायरमेंट की प्लानिंग कर रहे हैं या फिर आगे चल करके कुछ भी गोल आपने क्रिएट किया है, तो एक्टिव और Passive Investing के पूरी स्ट्रैटेजी को समझना बहुत जरूरी है। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं रवि, आप सभी का एक बार फिर से हमारे और आपके चैनल पर स्वागत करता हूं। अगर आप लोगों को कोई भी चीज़ डायरेक्ट जानना है, जैसे कि प्रो एंड कॉन्स क्या होते हैं, तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारा कुछ टाइम लैप्स दे रखा है, चैप्टर वाइज आप लोगों को टाइमलाइन पे भी दिख रहा होगा, वहां पे क्लिक करके आप लोग डायरेक्टली उस चैप्टर पे जाकर के वो चीजें देख सकते हैं। सबसे पहले हम लोग Passive Investing को समझते हैं। Passive Investing क्या होती है दोस्तों कि आप किसी के थ्रू या फिर किसी को एक बेंचमार्क मान करके, मान लीजिए कि आप मुझे फॉलो कर रहे हैं, तो जैसे जैसे मैंने इन्वेस्टमेंट किया है वैसे वैसे आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, ठीक है, एग्जैक्ट सेम पोर्टफोलियो, तो वो होता है Passive Investing. आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, केवल और केवल आप मुझे फॉलो कर रहे हो। उसी तरीके से दोस्तों अगर हम म्यूचुअल फंड में जाते हैं, ठीक है, तो म्यूचुअल फंड एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल है Passive Investing का। Passive Investing अगर म्यूचुअल फंड में जाते हैं तो वहां भी एक्टिव और पैसिव होता है। जैसे देखिए, अगर म्यूचुअल फंड में एक्टिव पैसिव की बात करें तो सबसे पहले हम लोग पैसिव वाले की बात करते हैं। तो पैसिव की बात करते हैं दोस्तों, तो यहां पे आ जाता है आपका इंडेक्स फंड या फिर कह लीजिए कि ईटीएफ्स वगैरह, अगर आप लोग डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, म्यूचुअल फंड की तरफ नहीं जाना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इंडेक्सेस में क्या होता है, जैसे कि निफ्टी 50 एक इंडेक्स है, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी बड़ी 50 कंपनीज जिनके मार्केट कैप जो काफी पुरानी कंपनीज है वो निफ्टी 50 में है, ठीक है, तो उनको एक बेंचमार्क मान करके जो भी कंपनी की वेटेज हैं, जितना भी, जैसे कि निफ्टी 50 में जितना वेटेज रिलायंस ले रखा है, जितना वेटेज एचडीएफसी बैंक ले रखा है, कोटक ले रखा है, जो भी जितना भी वेटेज ले रखा है उसके अकॉर्डिंग आपका इन्वेस्टमेंट उस फंड में या फिर उस इंडेक्स फंड में किया जाता है। तो ये तो होता है Passive Investing. यहाँ पे आप लोगों को किसी भी तरह की चिंता करने की जरूरत नहीं है, बस आप लोग उस पर्टिकुलर इंडेक्स को थोड़ा सा रिसर्च कर सकते हैं कि पिछले सालों में उसने किस तरीके के रिटर्न दिए हैं, जिससे कि आप लोगों को फ्यूचर का अंदाजा लगाने में आसानी हो सके और आप लोग एक कॉन्फिडेंट तरीके से उसमें इन्वेस्टमेंट कर सको।
ठीक है, ये तो रही स्ट्रैटेजी पैसिव की, किस तरह से काम करता है। दूसरा एक्टिव इन्वेस्टमेंट। दोस्तों एक्टिव इन्वेस्टमेंट क्या होता है कि आप लोग खुद अपने बिहाफ पे किसी भी स्टॉक का रिसर्च करते हो, या फिर अगर जैसे कि मैंने म्यूचुअल फंड में बताया कि दो तरीके के वहां भी होते हैं, एक पैसिव और एक एक्टिव। ठीक है, तो उसी तरीके से एक्टिव फंड्स जो होते हैं, जैसे कि आपके लार्ज कैप म्यूचुअल फंड हो गए, ब्लू चिप म्यूचुअल फंड हो गए, मिड कैप के हो गए, मल्टी कैप के हो गए, इस तरीके के जो फंड होते हैं दोस्तों, ये होते हैं एक्टिव investing की कैटेगरी में आते हैं। और आप लोग अपने हिसाब से, जैसे कि डायरेक्ट डीमेट अकाउंट या फिर ट्रेडिंग अकाउंट क्रिएट किया आपने, तो वहां पे जाकर के अपने डीमेट में कुछ अच्छे स्टॉक अपनी रिसर्च के अकॉर्डिंग करके उन स्टॉक्स के पोर्टफोलियो क्रिएट करते हो। ठीक है, या फिर आप ट्रेडिंग करके कुछ पैसा वहां से जनरेट करते हो। तो ये होता है एक active investing and active earning from equity market. उसी तरीके से दोस्तों अगर हम लोग म्यूचुअल फंड में जाते हैं तो आपका जो भी फंड मैनेजर होता है वो अपने अकॉर्डिंग, यहां पे अगर हम लोग एक्टिव डायरेक्टली इक्विटी में जाते हैं तो हम अपने अकॉर्डिंग करते हैं, लेकिन अगर हम लोग म्यूचुअल फंड में जाते हैं, जैसे कि मैंने आप लोगों को फंड की कैटेगरीज बताई जो कि Active Investing के अंतर्गत आती हैं, उसको लगता है कि ये स्मॉल कैप, ये लार्ज कैप या फिर ये पर्टिकुलर कंपनी अच्छा मूवमेंट दे सकती है आने वाले समय में, तो वो अपना ज़्यादातर पैसा उस कंपनीज में लगाता है, उस कैटेगरी के फंड में जो भी उस कैटेगरी में कंपनी आती है वो उसमें पैसा डालता है। तो ये हो गया Active Investing और passive investing का एक्सप्लेनेशन। अब बात करते हैं दोस्तों Pro and Cons की कि इन दोनों में इन्वेस्टमेंट करने के फायदे और नुकसान क्या है। तो सबसे पहले हम लोग passive investing की बात करते हैं। तो passive investing के फायदे यही है दोस्तों कि आप लोगों को कम खर्चा पड़ता है फंड्स का, यानी कि आप लोगों का फंड मैनेजर को ज्यादा माथा पच्ची नहीं करनी पड़ती है, एक्सपर्टीज ज्यादा नहीं लगानी पड़ती, यानी कि उस एएमसी को अपने फंड मैनेजर को ज्यादा पे नहीं करना पड़ता पर्टिकुलर फंड को मैनेज करने के लिए, पर्टिकुलर इंडेक्स फंड को मैनेज करने के लिए। इसकी वजह से होता क्या है कि वो केवल एक बेंचमार्क को फॉलो करता है, वो एक इंडेक्स को फॉलो करता है और उसी के अकॉर्डिंग वो इन्वेस्टमेंट करता रहता है। तो यहां पे आप लोगों के एक्सपेंस रेशियो काफी कम होते हैं as compare to active fund. दूसरा पैसिव फंड में ये फायदा होता है दोस्तों कि ये एक लीनियर वे में आप लोगों को लॉन्ग टर्म में बेहतर रिटर्न दिलाते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया 80-20 कि 80% फंड निफ्टी 50 को बीट नहीं कर पाए हैं अगर हम लोग एक्टिव फंड्स की बात करते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर हम लोग इसके नुकसान की या फिर कॉन्स की बात करें तो यही है कि निफ्टी 50 को अगर आप लोग इंडेक्स मान करके चलते हैं तो आप लोगों का जो फंड होगा बहुत ही रेयरली ऐसा कोई फंड होगा जो अपने बेंचमार्क को या फिर अपने इंडेक्स को बीट कर पाए, यानी कि आप लोगों को एक स्टेबल रिटर्न देखने को ही मिलेगा। आप लोग बहुत ही ट्रेमेंडस रिटर्न यहाँ पे नहीं क्रिएट कर सकते। हालांकि अगर हम लोग सेंसेक्स की बात करते हैं तो उसने 15% का रिटर्न पिछले 10 सालों में एवरेज निकाल करके दिया है। और अगर हम लोग एक्टिव फंड्स की या फिर Active Investing की बात करें तो Active Investing के सबसे बड़ा जो फायदा होता है दोस्तों वो है कि आप लोगों के सामने फ्लेक्सिबिलिटी रहती है। चाहे अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या फिर किसी भी एक्टिव फंड में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो एक्टिव फंड में जाते हो तो फंड मैनेजर के बाद ये फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि वो किसी भी सेक्टर में अपना पैसा डाल सकता है। अगर उसको लगता है कि आने वाली डेकेड में या फिर आने वाले सालों में इस सेक्टर में या फिर इस पर्टिकुलर कंपनी में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो सकती है तो वो उस कंपनी में आपका पैसा उठा करके डाल सकता है। लेकिन passive investing क्या है कि उसको उसी कंपनीज को फॉलो करना है जो कि वो इंडेक्स फॉलो कर रहा है। दूसरा सबसे बड़ा फायदा दोस्तों कि यहां से आप लोग बेहतर रिटर्न जनरेट कर सकते हो। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया फ्लेक्सिबिलिटी काफी अच्छी होती है, तो यहां पे आप लोग अपने हिसाब से अपना पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हो, पर्टिकुलर किसी कंपनी में डाल सकते हो। अगर कोई पर्टिकुलर स्टॉक काफी अच्छा गिरा है तो आप लोग उसमें अच्छा खासा पैसा डाल करके एक लॉन्ग टर्म में अच्छी उम्मीद कर सकते हो। जैसे कि काफ़ी लार्ज कैप के स्टॉक होते हैं जो कि किसी तरह की इंसिडेंट की वजह से या फिर कोई भी you know news की वजह से उनमें काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिलती है। तो अगर आप लोग एक्टिवली किसी स्टॉक को उसके बारे में पढ़ रहे हो, जान रहे हो कि हाँ ये बढ़िया कर सकता है फ्यूचर में, तो आप उस स्टॉक में अच्छा खासा पैसा डालते हो उसके गिरने पे और आप लोगों को short term में भी और लॉन्ग टर्म में भी काफ़ी अच्छे रिटर्न देखने को मिलते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर हम लोग फंड्स की भी बात करें तो फंड में भी आप लोगों का बेहतर रिटर्न निकल सकता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया फ्लेक्सिबिलिटी का फंड मैनेजर के पास अगर होगा तो। कॉन्स की बात करें दोस्तों तो एक्सपेंस रेशियो ऑब्वियसली आप लोगों को यहाँ पे हायर पे करना पड़ता है और जैसा कि मैंने बताया कि 80% एक्टिव फंड्स जो है वो बीट नहीं कर पाते हैं आप लोगों के इंडेक्सेस को। दूसरा दोस्तों कि यहाँ पे हायर रिस्क होता है और आप लोगों की माथापच्ची यहाँ पे ज़्यादा होती है। अगर आप लोग एक्टिवली किसी पोर्टफोलियो पे काम कर रहे हो अपने लिए तो फिर वहाँ पे आप लोगों को उस पोर्टफोलियो पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, उस स्टॉक के बारे में रिसर्च ज़्यादा करनी पड़ती है आप लोगों को। साथ ही दोस्तों अगर स्टॉक गिरता है तो आप लोगों का पूरा पोर्टफोलियो पूरा नष्ट हो सकता है। किसी पर्टिकुलर स्टॉक में आपने पैसा डाला हुआ है और वो स्टॉक ऑलरेडी गिर रहा है और आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि क्यों गिर रहा है, कैसे गिर रहा है, तो फिर वहां पे आप लोगों को अच्छा खासा नुकसान भी हो सकता है। सेम एज it is आप लोग अगर फंड्स में जाते हो तो वहां पे आप लोगों को एक्सपेंसेस ज़्यादा देने पड़ते हैं, लेकिन बहुत बुरे रिटर्न जो कि आप लोग अपने आप से क्रिएट कर सकते हो एक्टिवली मैनेज करके या फिर Active Investing करके इक्विटी में, उतना तो ज़्यादा म्यूचुअल फंड में देखने को नहीं मिलेगा। बट हाँ, वहाँ पे इक्विटी रिस्क ज़्यादा होता है क्योंकि वहाँ पे आप लोगों के सामने ऑप्शंस कई होते हैं और मार्केट का कोई भरोसा नहीं, कोई सेक्टर का कोई भरोसा नहीं और कोई कंपनी का कोई भरोसा नहीं है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, किसी कंपनी के अंदर सेंध कुछ भी लग सकती है। तो ये है दोस्तों कुछ प्रो एंड कॉन्स। और अगर हम बात करते हैं कि आप लोगों को आखिर करना क्या चाहिए, इतना कुछ तो मैंने बता दिया, आप लोगों के लिए बेहतर क्या होगा। देखिए दोस्तों, अगर मैं एज अ बिगनर अपने आप को देखता हूं तो मेरे लिए passive investing एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। Passive investing में क्या है कि देखिए, अगर हम लोग निफ्टी फिफ्टी को, सेंसेक्स थर्टी को इंडेक्स अगर एक मान करके चले, मान करके क्या चले, वो ऑलरेडी है इंडेक्स।
तो इन इंडेक्सेस में अगर हम लोग इन्वेस्ट करते हैं तो लॉन्ग टर्म में आराम से इन्होंने 12 प्लस रिटर्न निकाल करके दिया है। तो अगर हम दूसरे फंड्स को भी कंपेयर करते हैं तो बहुत ही कम ऐसे फंड्स हैं जिन्होंने लॉन्ग टर्म में एक स्टेबल रिटर्न निकाल करके दिया। अगर आप लोग दो साल तीन साल की बात करते हो तो उसमें बहुत अच्छे रिटर्न दिख सकते हैं किसी एक्टिव फंड में। इवन अगर हम कोविड के बाद अभी कंपेयर करते हैं तो ऑलमोस्ट सभी फंड ने थर्टी प्लस रिटर्न निकाल करके दिए हैं पिछले दो से तीन सालों में, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग केवल और केवल इंडेक्सेस की बात करते हैं, passive investing की बात करते हैं, तो शुरुआत करना passive investing से एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है बिल्कुल बिगनर्स के लिए, क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा अल्फा की उम्मीद नहीं रहती है। अब अल्फा अल्फा मैं आप लोगों को बाद में समझाऊंगा, बस इतना जानो कि आप लोगों का जो बेंचमार्क होता है वो बीट नहीं हो पाता है या फिर वो इंडेक्स बीट नहीं हो पाता और आप लोगों के लिए ट्रैकिंग भी ईजी हो जाती है। दूसरी चीज़ दोस्तों कि जिन लोगों को थोड़ा एक्सपीरियंस है, जैसे कि अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे एक्सपीरियंस है मार्केट का भी और म्यूचुअल फंड का भी, तो मैं अपना पोर्टफोलियो खुद क्रिएट करना चाहूँगा। मैं किसी और को ज़्यादा एक्सपेंसेस करके you know दो परसेंट डेढ़ परसेंट एक्सपेंस देना हर साल मुझे नहीं लगता कि ये सही है मेरे हिसाब से दोस्तों। अगर मैं एक्सपीरियंस्ड ट्रेडर हूँ या फिर इन्वेस्टर हूँ, थोड़ा मैंने मार्केट को पाँच छः साल समय दिया है और समझा हूँ मार्केट को, तो मैं ज़्यादातर कोशिश करूँगा कि Active Investing करूँ, क्योंकि स्टॉक एनालिसिस मुझे आती है, मुझे ट्रेडिंग आती है, तो मैं Active Investing डायरेक्ट अपना पोर्टफोलियो भी क्रिएट कर सकता हूं या फिर एक्टिव म्यूचुअल फंड से भी देख सकता हूं, उनकी कैटेगरी, उनकी सेक्टर एलोकेशन के मदद से मुझे समझ में आएगा कि हाँ ये फंड अच्छा कर सकते हैं, इस तरीके से ये काम करेगा। बहुत चीज़ें हैं जो मुझे अपने investing को ध्यान में रख के, क्योंकि Active Investing बहुत माथा पच्ची वाला काम होता है, तो वो सारा कुछ आप लोगों को करना पड़ेगा। तो अगर आप थोड़े एक्सपीरियंस हो तभी आप Active Investing की तरफ मूव करो। मैं म्यूचुअल फंड को नहीं लेकर के कह रहा हूँ, मैं डायरेक्ट इक्विटी की भी बात कर रहा हूँ कि कई लोग डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देते हैं, कोई भी स्टॉक बाई करते हैं बिना एनालिसिस किए, बस केवल न्यूज़ के बेसिस पे। तो उन लोगों के लिए मैं खास करके वीडियो बनाया हूं कि एक्टिव और passive investing को वो समझ पाएं। आप लोगों को समझ में आया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों। अगर नहीं आया है तो भी कोई बात नहीं, आप नीचे कमेंट करना, जहां भी कंफ्यूजन होगा मैं आप लोगों की जरूर हेल्प करने की कोशिश करूंगा। आप लोगों के सामने इंस्टाग्राम का भी हैंडल खुला हुआ है, वहां पर भी आकर के मुझे मैसेजेस कर सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो को सेंड कर सकते हैं। मैं हो सके तो उसका रिव्यू भी आप लोगों को इस तरह की वीडियोज़ में ला करके दूंगा। बाकी दोस्तों इस तरह की वीडियोस आप लोगों तक आती रहेंगी। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिए अगर आप लोगों को लगता है कि ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल है और दूसरों की भी मदद कर सकती हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।